सो यार फाइनली हम लोग ने अपना rdp क्रिएट करने के बाद सक्सेसफुली रन कर लिया है। बहुत अच्छे से हमारा ये वाला rdp अब चल रहा है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है मात कयूम और आप लोग देख रहे हो FreshCoTech यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कैसे आप लोग फ्री में गूगल क्लाउड का rdp यूज़ कर सकते हो। या फ्री का मतलब है टोटली फ्री में, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं। मज़े की बात यही, ये वाला rdp आप लोग लाइफ टाइम के लिए यूज़ कर सकते हो। और एक और मज़े की बात यह है, सिर्फ आप लोग दो तीन स्टेप के अंदर ये वाला rdp क्रिएट कर लोगे, मतलब कि यार सिर्फ दो मिनट के अंदर ये वाला rdp क्रिएट हो जाएगा और आप लोग कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप लोग कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना चाह रहे हो वो भी कर सकते हो, अगर आप लोग ब्राउजिंग करना चाह रहे हो वो भी कर सकते हो, जो दिल चाहे आप लोग इस rdp के साथ कर सकते हो, क्योंकि यार ये वाला rdp Google cloud का है। तो हम लोग चलते हैं वीडियो की तरफ, देखते हैं कैसे ये वाला rdp हमें मिलेगा। अब आप लोगों ने करना है क्या, डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक होगा, उसे ओपन करना है और डाउनलोड कर लेना है और आप लोग को ये वाली टीएक्सटी वाली फाइल मिल जाएगी। पहला लिंक आप लोगों ने कॉपी करना है और उसके बाद आप लोग ने आ जाना है ब्राउज़र पे। तो यार यहाँ पे सिंपल मैं एक ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ क्रोम का और उसके बाद उस लिंक को मैं पेस्ट कर दूँगा यहाँ पर। अब जैसे ही पेस्ट करूँगा उसके बाद जो गूगल क्लाउड को शेल है वो आप लोग के पास ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ एग्रीमेंट वगैरह आप लोग से कहेंगे, उसके बाद आप लोग टिक वगैरह कर देना है और उसके बाद स्टार्ट क्लाउड शेल पे क्लिक कर दोगे। अब यहाँ पे आप लोग क्लाउड शेल मशीन है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। तकरीबन ये आपका 10 सेकंड से 15 सेकंड या 20 सेकंड तक ये वाला टाइम लेगी। उसके बाद आप लोग का ये शेल वाला जो स्क्रीन है ओपन हो जाएगी, तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगी। अब देख सकते हो यार मेरे पास ओपन हो चुकी है और सिंपल मैंने करना क्या है, यहाँ पर अब दोबारा वो वाले टीएक्सटी फाइल ओपन करनी है और उसके बाद दूसरे लिंक को कॉपी कर लेना है। सिर्फ यही दो लिंक है और उसके बाद आप लोग इसे पेस्ट कर दोगे और इसे इंटर कर देना है। तो यार यहाँ पे अब आप लोगों ने पेस्ट करना है एन जी रॉक। तो यहाँ पे आप लोग को इसका यहाँ पे की कैसे मिलेगी, सिंपल आप लोग ने लिखना है एन जी रॉक और उसके बाद पहली वेबसाइट होगी उसे आप लोग ने कर लेना है ओपन। अब सिंपल आपने लॉगिन पे क्लिक करना है, जैसे अकाउंट साइनअप करना है, अकाउंट लॉगिन करना है। तो यार मैं भी फर्स्ट टाइम ही अकाउंट बना रहा हूँ। सिंपल मैं लॉगिन विद गूगल कर रहा हूँ और उसके बाद अपनी ये वाली ईमेल डाली और उसके बाद यहाँ पे जो मेरा अकाउंट है वो साइन इन हो जाएगा। तो यार यहाँ पर देखो आई एक्सेप्ट और मैं क्लिक करूँगा क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है मैंने और उसके बाद थोड़ा सा वेट करते हैं। देखो यार स्किप और उसके बाद गॉट it और उसके बाद जो भी होगा यार सारे के सारे मैं स्टेप आप लोगों को बता रहा हूँ, वैसे ही आप लोगों ने फॉलो करते रहना है। अब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पर यूआर पे आना है। सेकंड यहाँ पे देखो यार स्टेप एंड इंस्टॉलेशन के नीचे यूआर और उसके ऊपर आप क्लिक करोगे और आप लोग को यहाँ पे टोकन मिल जाएगा। तो यहाँ पे एन जी रॉक का टोकन यार ये रहा और उसके बाद आप लोगों ने इसे कॉपी करना है, क्लाउड शेल में आना है और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर देना है। जैसे आप लोग पेस्ट करोगे उसके बाद क्लिक करना है और यहाँ पे देखो यार अब आप लोग के पास आ गया, आप लोग किस टाइप का rdp चाहिए, मतलब कि आपको कौन सा सर्वर चाहिए, ठीक है ना। यूएस का चाहिए, यूरोप का चाहिए, एशिया का चाहिए, साउथ का, जापान का, इंडिया का या ऑस्ट्रेलिया का। मोस्टली लोग कहते हैं यार हमें यूएस का चाहिए, तो यहाँ पे मैं सिंपल यूएस का लेता हूँ, यूएस लिखता हूँ। और अगर आपको यूरोप का चाहिए तो ई यू लिखोगे, अगर आपको इंडिया का चाहिए I N लिखोगे। यहाँ पे साथ साथ यहाँ पर इन्होंने शॉर्ट फॉर्म भी दी हुई है। तो यहाँ पे मैंने यूएस लिखा और उसके बाद मैं इंटर कर दूंगा। तो यहाँ पे देखा मेरा प्रोसेस स्टार्ट होना शुरू हो गया है और मुश्किल से मुश्किल से एक से डेढ़ मिनट लेगा और ये वाला प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा। अब जैसे ये वाला प्रोसेस चल रहा है उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, नो मशीन एक सॉफ्टवेयर है उसे मैंने डाउनलोड कर लेना, बिल्कुल फ्री में है। आप लोग का मेरे ख्याल में साठ सत्तर एम बी का I think so होगा, मुझे सही से याद नहीं, इतना एम बी का आप लोग डाउनलोड कर लेना है। देखो यार विंडोज़ एट, टेन और इलेवन में कंपेटेबल है, तो यहाँ पे मैं विंडोज़ इलेवन यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं डाउनलोड नाउ पे करूँगा और उसके बाद मैंने इसे इंस्टॉल कर लेना है। देखो यार यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड होना शुरू हो गई है, इसे मैं पॉज कर देता हूँ क्योंकि यार ऑलरेडी मैंने इंस्टॉल की हुई है। टिपिकल वही मेथड है, आप लोग जैसे भी कोई एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे हो तो सिंपल नेक्स्ट नेक्स्ट करो, आप लोग के बाद ये वाला जो सॉफ्टवेयर है ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ नो मशीन और यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास ये ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे देखो यार अब ओके पे क्लिक करोगे और ओके ओके, और यहाँ पे देखो एक दफ़ा मैंने ऑलरेडी पहले से भी ये ट्राई करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे एक दफ़ा मैं इसे रिमूव कर देता हूँ ताकि मैं आप लोग को शुरू से सब कुछ दिखाऊँ, ताकि आप लोग बोले यार यहाँ पे जैसे आप लोग के पास स्क्रीन शो हो रही है वैसे ही स्क्रीन मेरे पास भी शो हो। तो सिंपल यहाँ पे मैं क्लाउड शेल के ऊपर आता हूँ, यहाँ पे देखो मेरा rdp बन चुका है और अब मैंने सिंपल यहाँ के साइन इन करना है। अब आप लोगों ने ऐड पे क्लिक करना है और ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कोई भी नेम डाल सकते हो अपने कनेक्शन का। मैं यहाँ पे हमाद डाल देता हूँ, हमाद फ्रेश को डाल देता हूँ ताकि यहाँ पे देखने में आपको पता चल जाए भाई मैं अभी आप लोग के सामने ही सब कुछ कर रहा हूँ। तो उसके बाद यहाँ पे सिंपल इधर आ जाना है, आईपी एड्रेस के नीचे ये वाला आपने कॉपी करना है टू डॉट टी सी पी जो भी आप लोग का आ रहा है इसे आप लोग कॉपी करोगे, यहाँ पर आके आप लोग ने पेस्ट कर देना है। उसके बाद इसी के आगे यहाँ पे देखो यार पोर्ट आ रहा है और आप लोग ने इस पोर्ट को कॉपी करना है जो मेरा आ रहा है। मैं इधर आके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ वन सिक्स फोर सेवन सिक्स, आप लोग को पता नहीं क्या होगा, आप लोग देख लेना, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पे पेस्ट करोगे, उसके बाद ये यहाँ पे एन एक्स ऐसे ही रहने दो, ऐड पे क्लिक करना और यहाँ पे यार मेरा rdp यहाँ पर रेडी हो गया है। अब यहाँ पे मैं इस rdp पे डबल क्लिक करूँगा और उसके बाद ये देखो यार कनेक्टिंग टू हमाद और यहाँ पे ओके, और यहाँ पे मेरा कनेक्शन यहाँ पे स्टार्ट हो गया। अब कह रहा है यार पासवर्ड चाहिए, यहाँ पे देखो यार यूज़र लिखा हुआ है, ये हमारा यूज़र नेम है, ठीक है। इसे मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पे देखो इसी के नीचे पासवर्ड है one two three four five six, हमेशा यही यूज़र नेम पासवर्ड होगा। और उसके बाद यहाँ पे एक दफ़ा मैं यहाँ पे डाल भी देता हूँ खुद और उसके बाद ओके पे क्लिक करूँगा। तो यार आप लोगों के सामने है, बिल्कुल मैंने दो तीन मिनट के अंदर अंदर यहाँ पे मैंने rdp क्रिएट कर लिया है। और यहाँ पे जैसे मैंने यस किया, अब कनेक्टेड टू हमास फ्रेश को जो मैंने नाम रखा था, और यहाँ पे मेरा rdp यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करूँगा और उसके बाद आप लोग के सामने है, देखो यार मेरे पास rdp शो हो गया है और ये देखो यार विंडोज़ rdp है। तो आई थिंक सो यार ये विंडोज़ rdp नहीं है, मैं आपको बता दूँ लिनक्स का ही rdp है। इन्होंने थोड़ा थीम विंडोज़ जैसी दी हुई है, क्योंकि यार देखो मुझे पता ऐसे चला है क्योंकि जैसे मैंने यहाँ पे विंडोज़ पे क्लिक किया तो लिनक्स के अंदर भी इसी टाइप का आ रहा होता है। तो ये इन्होंने क्या किया, लिनक्स को विंडोज़ की तरह शेप दी हुई है, शेप बोलो या थीम दी हुई है। तो जो यूज़ करने में आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। जैसे कि हमें लिनक्स में थोड़ी प्रॉब्लम होती है तो ना थीम उस टाइप की दे दिया, अब आप लोग को विंडोज़ जैसी फीलिंग आएगी, आप लोग ईजिली सॉफ्टवेयर वगैरह भी डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हो या कोई ब्राउजिंग करना चाहो कर सकते हो। अब स्क्रीन देखो यार थोड़ी फटी फटी सी आ रही है, खींची खींची, तो इसे सही कैसे करना है कि एक पुरानी रेजोल्यूशन में आ रही है, तो सिंपल आप लोगों ने डिस्प्ले पे आना है और डिस्प्ले पे आने के बाद यहाँ पे देख लो यार, पहले आप लोग विंडोज़ पे क्लिक करना है, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे देखो रेजोल्यूशन आ रही है और यहाँ पे रेजोल्यूशन अपनी मर्ज़ी की सिलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे जो मैं प्रेफर आप लोगों को करूँगा वैसे nine twenty by ten eighty है जो मैं भी यूज़ करता हूँ, उसके अलावा मोस्टली यही अभी कंप्यूटर में यूज़ हो रही होती है जो फुल एच डी है। जैसे मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पे मैंने अप्लाई पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखो यार नॉर्मल मेरी ये जो स्क्रीन है हो चुकी है। और सॉरी यार मैंने यहाँ पे क्रॉस कर दिया था, तो अगेन मैं यहाँ पर आता हूँ दोबारा और nine twenty by ten eighty पे क्लिक करूँगा और अप्लाई पे क्लिक कर दूँगा अगेन। तो यहाँ पे कह रहा है रिस्टोर ओके, कीप कॉन्फ़िगरेशन और क्लोज पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे मेरा जो rdp है वो बिल्कुल सही रन हो रहा है। एक दफ़ा मैं आप लोग को यहाँ पे ब्राउज़र भी चला के दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को यकीन हो जाए बिल्कुल नेट भी इसका चल रहा है, क्योंकि मोस्टली लोग यही कहते हैं कि यार आप लोग rdp बना के दिखा देते हो लेकिन नेट नहीं चला के दिखा रहे होते, तो इसका मतलब है आप लोग का नेट नहीं चल रहा rdp में। तो यार ऐसा बिल्कुल नहीं होता, कुछ लोग ऐसा काम करते हैं, लेकिन आप लोग मेरी जितनी भी वीडियोस देखोगे उसके अंदर मैं आप लोग को ज़रूर बताता हूँ, नेट चला के भी दिखाता हूँ और प्रॉपर स्टेप बता रहा होता हूँ कैसे हम लोग rdp यूज़ करना है, तो ये या rdp क्रिएट करना है। तो यहाँ पे नेट भी अब मैं आप लोग को एक दफ़ा चला के दिखा देता हूँ। तो स्पीड यहाँ पे मैं टेस्ट कर भी लेता हूँ और आप लोग को भी साथ शेयर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो यार नेट बिल्कुल चल रहा है। और उसके अलावा यहाँ पे मैं माइक्रोसॉफ्ट बिंग के ऊपर मैंने ओपन किया है, आप लोग चाहो गूगल ओपन कर लेना, ठीक है। और उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट जो एज है इसको भी आप लोग चेंज कर सकते हो, आप लोग क्रोम डाउनलोड कर लो, इंस्टॉल कर लो, ठीक है ना।
और उसके बाद आप लोग क्रोम के ऊपर ये सब कुछ ये चीज़ें कर सकते हो। तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो ब्राउज़र डाउनलोड मतलब कि यार इंस्टॉल हुआ हुआ है तो मैं वही यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे ज़रूरत नहीं है चेंज करने की। तो अगर आप लोग के आप लोग क्रोम कर लो, फायरफॉक्स कर लो, जो मर्ज़ी आप लोग कर सकते हो। तो यहाँ पे एक दफ़ा स्पीड भी आप लोग देख लो। और यहाँ पे देखो यार गूगल क्लाउड का प्लेटफॉर्म देख लो यार, गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म, इसका मतलब इंटरनेट गूगल क्लाउड का आ रहा है। सो यार अब आप लोग देख लो डाउनलोडिंग स्पीड कितनी आ रही है और अपलोडिंग स्पीड कितनी आ रही है। डाउनलोडिंग तो यार तकरीबन सात सौ के करीब आ रही है, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग की जो अपलोडिंग है तकरीबन साढ़े नौ सौ एम बी के करीब करीब आ रही है। तो यार बहुत ही अच्छी स्पीड आ रही है और मुझे उम्मीद है आप लोग भी ऐसे क्रिएट करके अगर आप लोग अपना यूट्यूब का वॉच टाइम इंक्रीज़ करना चाह रहे हो या फिर कुछ भी करना चाह रहे हो तो आप लोग इसकी हेल्प से ईजिली कर सकते हो। मुझे उम्मीद है आप लोग को मेरी वाली वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।